इस वक्त कॉंघ्रेस मुख्याले में बहुत हलचल है, कॉंघरस दफ्टर से लेकर राहूल गांधी और सोनिया के घर की सिक्योरिटी सुरक्षा बढ़ा दिकए है कॉंघरस के सीनय लीडर, इस वक्त कॉंघरस हैड ऑफिस में बेटे हुए है कॉंग्रेस दफ्तर में पड़ी हलचल के पीछे E.D. का आक्षन है दरसल आज शाम को प्रवर्ता निदेशाला यानि E.D. ने National Herald केस में Young Indian के दफ्तर को सील कर दिया Young Indian का दफ्तर दिली में ही National Herald परिसर में है I.T.O. पर है E.D. के आक्षन को लेकर कॉंग्रेस ने शॉट नोटिस पर प्रेस कांफरेंस बुलाई कॉंग्रेस के दो नेता अभिशेक मनुश सिंग्री जहराम रमेश ने प्रेस कांफरेंस में केंद्र सरकार प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी पर पड़ा हमला बोला एक लाइन में पूरी कारवाई पर कटाक्ष करते हुए कहा बिनाश काले विपरीत बुद्धी बड़ी बात ये है कि जिस वक्त Young Indian का दफ्तर सीज किया गया उस वक्त राहुल गांधी डिल्ली से दूर करनाटक में थोड़ी जार बात यह ले लिए लगवक साड़े दस बजे आज दिली पहुंचेगे राहुल गांधी हला कि करनाटक से दिल्ली रवाना होने से पहले राहूल गांदी ने केंदर सरकार की नीती और नियत पर बड़ा हमला बोला है लेकिन आखर ये पूरी हल चल है क्यों किया क्या है आजैसा एडी ने जिसकी वज़े से कॉंग्रेस पार्टी के तमाम दिगज आज जमीन पर उतरे पैस कॉंफरेंस की लगबग शाम के छे बजे बड़े दिगज नेता कॉंग्रेस दफतर पहुशने लगे जिया आज यंग इंडियन के दफतर को आईटी ओपर हेरल्ड हाउस में एडी ने टेंपररली बताया जा रहा है सील कर दिया है पहले राहुल गांधी से पूचताज फिर सोनिया गांधी से पूचताज अब दफतर पर इडी का ताला दिल्ली में नैशनल हेराल्ड परिसर में बने यंग इंडिया के दफतर को इडी ने सील कर दिया दफतर के बाहर चस्पा नोटिस में क्या लिखा गया है पहले सुनिये और देखी यंग इंडिया का दफतर सी दफतर को इडी की इजाज़त के बिना नहीं खोला जाए मोदी जी जब सबसे ज्यादा वोटों से जीतते हैं तब भी उनका आंकड़ा 40 से प्रदिशत कम होता है आज जो 17 पार्टियां है वो 61 प्रदिशत नहीं है तो कब सब 55 प्रदिशत तो है इसका मतलब है देश में एक बहुत बड़ी सहमती है सभी पार्टिश में कि ये कानून का दुरुपयोग सब 55 वर्ष में किसी ने नहीं किया क्योंकि आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि इस प्रकार से लोग एक जुट हो कि इसका विरोद कर रहे हैं उच्चितम नाले ने एक कानूनी निर्डे दिया वे अलग सतर पे हैं लेकिन उच्चितम नाले ने यह नहीं लिखा उस निर्डे में कि आप जाके इस कानून का दुरुपयोग कर सकते हैं इधर एडी के एक्शन हुआ उधर कॉंग्रेस दफ्तर से लेकर सोनिया गांधी और राहूल गांधी के घर की सुरक्षा बढ़ा दी गए वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस की टॉप लीडर्शिप वुख्याले पर जुटने लगे इडी के एक्शन पर कॉंग्रेस की पहली टिपणी लिखित में आई ट्वीटर पर इडी के एक्शन की परिभाशा यू की सत्य की आवाज नहीं डरेगी पुलिस या पहरों से गांधी के अन्युआई लड़के जीतेंगे इन अंधेरों से नैशनल हेराल्ड का ओफिस सील करना, कॉंग्रेस मुख्याले को पुलिस पहरे में कैड करना, तानशा की डर और बौकला हट दोनों दिखाता है पर महंगाई और बेरुजगाई के सवाल तो फिर भी पूछे जाएंगे बड़ी बात यह है कि दफ्तर सील करने से पहले मंगलवार को ही एडी की टीम ने सुबह से देर शाम तक नैशनल हेराल्ड के दिल्ली, मुंबई और कोलका का समेच 16 ठिकानों पर च्छापे मारे थे, ये च्छापे मारी सोनिया गांदी और रहुल गांदी से पूछताज के बाद हुए, अब इस पूरे एक्शन पर कॉंग्रेस हमला वर है पार्टियों की तरफ से विपक्ष की पार्टि के नेता भी राश्ट्रपती से मिलेंगे और सुप्रीम कोट में जो कारवाई होनी है, वो कराई जाएगे अरे उसको रूल्स है, रेगलेशन है, ऐसा नहीं कि उनके घर पे मारो, इनके घर पे मारो, फिर नाशनल हेराओड पे, फिर एक बार बुलाओ, कि कितनी जल्दी से वो काम कर रहे है इससे ही अन्दादा लगता ना, छे दिन पहले बुलाए, इमिडेटली नाशनल हेराओड पे डाले, कल पर सुनाशनल हेराओड में हुआ, आज उनके मकान पे गए है, इसका मतलब क्या है पूरे भारत में केवल एक ही राजडितिक परिवार है, जिसके तीन सदस से भरष्टाचार के आरोप में बेल पे बाहर है सोनिया गांदी, राहूल गांदी और रॉबर्ट वाडरा, मेरा एक सवाल था, इन्होंने उत्तर नहीं दिया, लेकिन मैं कह रहा हूँ, इनकी सारी बाते अगर मान ली जाएं, तो ये अगर राजडितिक द्वेश का मामला है, तो आप कोड जाके, खतम क्यों नहीं कराते म कामले को ये मैं नहीं समझ पाए, बीजेपी की सफाई विपक्ष के गले नहीं उतर रहे, इसे संयोग कहें या प्रयोग, बीदे कुछ सालों में विपक्ष के तमाम बड़े नेदाओं के खिलाफ एडी की जान चल रही है, पार्टी कॉंग्रेस, सोनिया गांधी के अब सवाली ही है कि यंग इंडिया के दख्तर पर एडी के ताले के बाद क्या सोनिया और बहुल गांधी के खिलाब एडी कोई बड़ी कारवाई कर सकती है, दिल्ली से मौसमी सिंग के साथ अर्विन दोज्वा, आज तक